Shraddha murder case में अब लगातार तफ्तीश चल रही है। अब एक के बाद एक सबूत खंगाले जा रहे हैं और ये भी खबर आ रही है कि वो जंगल जहां पर उसने लाश के टुकड़ों को फेंका था आफताब ने, वहां पर भी पुलिस उसको अपने साथ ले जाएगी। श्रद्धा हत्याकांड पुलिस कर रही है अब सबूतों की तलाश, क्योंकि कबूलनामा तो आफताब का सामने आ गया, पूरी कहानी उसने खुद ही बताई, लेकिन आफताब को थाने से इस वक्त देखिए जंगल ले जाया जा रहा है, जहां पर उसकी निशानदेही के चलते ही पता किया जाएगा कि शव के टुकड़ों को उसने कहां कहां फेंका, उसकी तलाश अभी पुलिस कर
आफ्ताब क्या गुस्सा था श्रद्धा से? आफताब श्रद्धा से श्रद्धा को क्यों मारा?
आगे बैठो, तुम आगे बैठो, तुम शॉट बनाओगे।
ताकि मोबाइल की आखिरी लोकेशन की भी पड़ताल चल रही है। साथ ही साथ आफताब ने अपने फोन पर गूगल सर्च में क्या क्या चीजें सर्च की वो भी तफ्तीश का हिस्सा है। श्रद्धा हत्याकांड में अब आफताब को थाने से जंगल ले जाया जा रहा है। इस वक्त वहां ले जाकर उसकी निशानदेही पर शव के जो और टुकड़े हैं उनको बरामद करने की योजना पुलिस की रहने वाली है। तो इस वक्त जो आप तस्वीरें देख रहे हैं, शव के टुकड़ों की तलाश पुलिस कर रही है और इसीलिए आफताब को अब उस जगह पर, उस जंगल पर ले जा रही है जहां पर उसने शव के टुकड़ों को फेंका था या कहिए ठिकाने लगाया था। तो ये ऐसी घटना जिसने सबको झकझोर दिया है। हालांकि पिता का बयान भी आया, उनका कहना है कि फांसी की सजा से कम वो कुछ नहीं चाहते। उन्होंने अपनी लड़की को पहले ही समझाया कि लड़का ठीक नहीं है, लेकिन लड़की ने कहा कि वो अपना ख्याल रख सकती है और उसके बाद मुंबई छोड़कर वो Delhi रहने आ जाती है आफताब के साथ। लिव इन रिलेशनशिप में ये लोग थे। हालांकि जब आफताब से लड़की बहुत दिन से मिली नहीं, सोशल मीडिया पर एक्टिव नहीं थी, तो परिवार वालों ने सवाल किया तो आफताब का कहना था कि उसे छोड़कर जा चुकी है। लेकिन ये इतना शातिर था कि इसने सोशल मीडिया अकाउंट भी श्रद्धा का खुद चलाया ताकि लोगों को शक ना हो कि सोशल मीडिया से उसने दूरी क्यों बना ली। साथ ही साथ जब गला दबाकर वो हत्या कर देता है तो बाकायदा कैसे उसे ठिकाने लगाना है उस पर भी उसने सोचा। एक फ्रिज उसने खरीदा, टुकड़े टुकड़े किए और उसी फ्रिज में उस टुकड़ों को रखा और हर रोज रात में वो निकलता था, जंगलों में जाकर शव के टुकड़ों को फेंक आता था। पांच महीने का वक्त हो चुका था तो आफताब को भी ये लगने लग गया था कि अब कुछ भी नहीं होगा, लेकिन परिवार वालों ने छानबीन के लिए पुलिस से गुहार लगाई। जब छानबीन हुई, आफताब को पकड़ा गया तो सारा सच सामने आ गया और सच इतना दिल दहलाने वाला जो हर किसी के रोंगटे खड़े कर दे। विश्वास से भरो आप आ, अगर किसी पर आप विश्वास कर रहे हैं तो उससे भी कहिए एक तरीके से सोच कर करना पड़ेगा, क्योंकि जिस तरीके के हालात बने श्रद्धा के कत्ल कर देता है बस इस बात को लेकर कि वो शादी का दबाव बना रही थी और वो शादी करना नहीं चाहता था।
हैं। थोड़ी देर में वो रिज एरिया पहुंच चुके होंगे और वहां से पूरे रिज एरिया में घूम के उनको दिखा वो दिखाएंगे Delhi Police को कि कहां कहां उन्होंने श्रद्धा के बॉडी पार्ट्स फेंके। आप देख सकते हैं वो जिप्सी, जिस जिप्सी में लेके वो अभी जा रहे हैं आफताब को, और थोड़ी ही देर में हम भी पहुंचेंगे उस जगह जहां पे श्रद्धा के पैंतीस बॉडी पार्ट्स, पैंतीस बॉडी पार्ट्स जो है उसको फेंका था आफताब ने। और कुछ बॉडी पार्ट्स हमने हमें पता है कि बोन्स रिट्रीव भी किया है Delhi Police ने, कुछ अभी भी रिट्रीव होना बाकी है और इसीलिए ये पूरा रिक्रिएशन ऑफ क्राइम हम एक तरीके के कह सकते हैं कि Delhi Police अभी आफताब को ले जाके करवाएंगे।
तो Shraddha murder case में अब सबूतों की तलाश के लिए पुलिस लगातार छानबीन कर रही है और अब उस जंगलों में जा रही है जहां पर आफताब ने शवों को शवों के टुकड़ों को कहिए तो ठिकाने लगाया था। अब आफताब को लेकर वहां जा रही है इस वक्त पुलिस। श्रद्धा के मोबाइल की आखिरी लोकेशन भी पता करने की कोशिश, साथ ही साथ आफताब के मोबाइल में ऐसी क्या क्या चीजें थी, क्या उसने सर्च किया, वो सारा अब पुलिस छानबीन में निकालती हुई नजर आ रही है।